नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में मैं हूँ आज का आपका MSWAT साथी मुकेश और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले कि कैसे हम एक टेबल स्टाइल क्रेड कर सकते हैं अपना पिछली वीडियो में जैसे के हमने देखा था कि हम कैसे एक टेबल स्टाइल कैसे हम अपने टेबल को मौडिफाय कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग उसे कैसे और भी चेंजिस कर सकते हैं Table style वाले options में हमने ये सारे चीज़े देखी थी और ये सारे चीज़ों में अगर हमें कुछ changes करना हो तो हम उसे कैसे modify कर सकते हैं ये हमने सीखा था आज की इस वीडियो में हम देखेंगे अगर हमें अपना कोई एक table style बनाना हो तो हम कैसे बना सकते हैं तो उसके लिए आपको एक table insert करना है उसे select करना है और टेबल style वाले options में टेबल style वाले options की drop down पे new table style पे आपको click करना है अगर आपको table style को कोई नाम देना है तो आप नाम दे सकते हैं जैसे की ठीक है अब टेबल style का type फिर टेबल based down टेबल style का type है table and table based down अब टेबल आपको कैसे रखना है टेबल टेबल लिस्ट या फिर टेबल आरुम अगर मैं टेबल ग्रीट पे click करता हूं तो ठीए हमें कुछ मिलता है या फिर मेरे टेवल 5 ग्रीड ऐसे रखता हूं तो ऐसे हमें मिलता है यानि कि हमें एक लिस्ट दिये जाते हैं कि टेबल कैसे बेस्ट होना चाहिए मतलब किसके मिंस हमें एक option दिया जाते हैं जिसमें style बेस्ट होना यानि हम आज जो table है कैसे हो अगर हम इसपे क्लिक करते हैं या फिर इसपे क्लिक करते हैं तो हमें table style एक अलग-अलग तरह से मिलते हैं अगर मैं for example इसे ले लगता हूँ apply formatting to whole table header row first column band column अगर मैं whole table पर ही रखता हूँ अगर मुझे कोई इसका font change करना हूँ मैं चाहता हूँ कि font इसका मैं यह रखतू अगर मैं उसके size को मैं को changes करना चाहता हूँ, font की size को वो कर दो, bold, italic अगर आप underline करना चाहता है तो underline भी कर सकते हैं font color में, font color अगर आपको कोई change करना हो वो भी कर सकते हैं आपको अपने table को कोई border देना हो, border पर click कर दे border की width को change करना हो, width को change कर दे border की color को change करना हो प्कालर को चेंज कर दें Borders आप कैसे रखना चाते हैं All Borders No Borders Outside Borders, Inside Borders, Top Borders Left Borders, Right Borders आप यसा बॉड़र रखना चाहि zost अगर मैं All Borders पर क्लिक करता हूं अगर अगर All Borders पर क्लिक कर रहा हो तो ऐसे Borders कुछ बन केया थे जो अंदर फिलिंग है फिलिंग में मैं कुछ जो शेड से अंदर ये वाले मैं कुछ और रखना जाता हूँ जैसे कि ये ये जो यहाँ पे colors थे वो अगर नहीं थे तो मैं ऐसे कर सकता हूँ या फिर मैं इसे ले लेता हूँ और अगर मुझे इसके alignment को change करना तो alignment को मैं change कर देता हूँ ऐसे अगर मैं चाहता हूँ कि ये जो table style मैंने create किया है ये इसी में रहे मतलब इस document में तो फिर मैं यहाँ पर tick रहने दूँगा या फिर मैं चाहता हूँ new document based on this template अगर मैं new document भी create करता हूँ अगर मुझे वहाँ पर भी अगर इसकी जरुवत हो तो मैं इस पर यहाँ पर click कर सकता हूँ चेंजिस करने तो यहाँ पर हम जो हमने यहाँ पर borders में किया था वहाँ पर भी same options है ठेक है font आता है font भी हमने जो यहाँ पर changes किये थे वह सारे fonts है और भी इसमें बहुत सारे options है सुपर्ज के subscribe वह भी आप कर सकते हैं यहाँ पर size भी change करना है तो change कर सकते हैं और अगर आपके formattings done हो चुके हैं तो यहाँ पर ok कर दें अब border styles में custom borders देखिए यहाँ पर है आपके text पहले से जैसे थे वही से अगर आपको चाहिए हो तो यहाँ पर clear पर click कर दें clear अगर आपको यह custom border नहीं चाहिए यहाँ तो फिर custom border अगर आपको नहीं चाहिए तो यहाँ पर right click करें delete table style पर click कर दें और यहाँ पर yes कर दें तो आशा करता हूं आपको आज का यह व पूछें तब तक के लिए thank you so much